नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं आशुतोष तिवारी। भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर Madhya Pradesh में होने वाले उपचुनाव को लेकर अपनी कमर कस ली है। इसके लिए एक रणनीति के तहत काम करने की प्लानिंग शुरू कर दी गई है। मिली खबरों के अनुसार Madhya Pradesh में एक लोकसभा और तीन विधानसभा सीटों पर जल्द उपचुनाव की संभावना जताई जा रही है, जिसका ऐलान अक्टूबर में किया जा सकता है। सूत्रों की माने तो ऐसा अंदेशा इसलिए लगाया जा रहा है क्योंकि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह अट्ठारह सितंबर को जबलपुर आएंगे। इससे पहले केंद्रीय नेतृत्व द्वारा लगातार लोकसभा की खंडवा सीट और विधानसभा की पृथ्वीपुर, जोबट और रैगांव सीट का फीडबैक लिया जा रहा है। हालांकि इस मसले पर जब बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा का यह कहना है कि गृहमंत्री का Madhya Pradesh पहुंचना एक कार्यक्रम का हिस्सा है। इससे पहले पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस के मौके पर Madhya Pradesh आने वाले थे, लेकिन किसी कारणवश आयोजन को टाल दिया गया था। जबलपुर में बड़ा आयोजन प्रस्तावित है। इस जगह से केंद्रीय मंत्री जबलपुर पहुंच रहे हैं। वहीं जहां तक चुनाव की घोषणा का सवाल है तो बीजेपी कभी भी चुनाव को देखकर कोई आयोजन कार्यक्रम तैयार नहीं करती है, जबकि इस बात में कितनी सच्चाई है यह आप भी जानते हैं। बीजेपी का चुनाव लड़ने का तरीका आप सभी को पता है। इतनी मजबूती और शानदार तरीके से किलेबंदी करके बीजेपी हर चुनाव लड़ती है, ये जग जाहिर है। गृह मंत्री अमित शाह 18 सितंबर को जबलपुर पहुंचेंगे, जहां आदिवासियों के बीच वह महाअभियान और कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। इसके साथ ही साथ Madhya Pradesh में बिरसा मुंडा की जयंती तक इस कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। वहीं केंद्रीय मंत्री के आगमन से पहले Madhya Pradesh में तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा लगातार तैयारियों की समीक्षा की जा रही है। उम्मीद जताई जा रही है कि Madhya Pradesh पहुंचने के बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह Madhya Pradesh के आगामी उपचुनाव को लेकर कोई बड़ा ऐलान कर सकते हैं। Madhya Pradesh में खंडवा लोकसभा सीट सहित रैगांव, जोबट, पृथ्वीपुर सीट पर उपचुनाव होने हैं। खंडवा और रैगांव जहां बीजेपी के कब्जे में है, वहीं जोबट, पृथ्वीपुर पर कांग्रेस का कब्जा है। भविष्य की चुनौतियों को देखते हुए एक एक सीट पर बीजेपी नजर रख रही है।